यूपी के लोगों ने बनाया अब आपको अपना ही रेकॉर्ड तोड़ना है तोड़ोगे ना पक्का आप याद रखिए यूपी में भाजपां सरकार होने का मतलब है दंगा राज, माप्या राज, गुंडा राज इन पर बराबर कंट्रोल है के नहीं है? है के नहीं है? यूपी में भाजपां सरकार का मतलब है पूजा के दिन हो, परवों के दिन हो, पूजा परवों को मनाने की खूली स्वतंत्रता यूपी में भाजपां सरकार का मतलब है जै जै श्री राम जिनके इंतजार में हम लोग घंटों से बैठे थे ऐसे हमारे एशश्वी नेता, इस देश के दिलों की धड़कन और भिश्व के सबसे बड़े नेता, आदरिशी नरेंद्र मोधी जी हमारे वीच में पधार चुके हैं हम उनका स्वागत वमभिनंदन करते हैं और आप सबसे अनुरोद करते हैं कि उनके उद्वोधन के दोरान आप लोगों का आशिर बात बराबर मिलता रहे ऐसी मैं आप से अफेक्षा करता हूँ तालियों की गड़ाहट से आप लोग उनका स्वागत वमभिनंदन करते रहे मैं इतना ही कहना चाहता हूँ कि वो हमारे नेता भी हमारे चंद मिनिटों में अपने बीच में आने वाले है आज एक ऐसा पवित्र दिन है गुरु रविदास जी की जैनती है जिनको हम लोग नमन करते है आज इस पवित्र दिन के उपर इस पावन धर्ती पर नेमिशारण की पावन धर्ती पर हमारे शुश्री प्रदान मंती जी के दुबारा चरण पड़े है ऐसे मैं शुश्री प्रदान मंती जी को हर दे से धन्वात की अपित करता हूँ बोलिए भारत मता की भारत मता की जै श्री राम जै जै श्री राम जै श्री राम जै जै श्री राम आदनी नरंद्र मोधी जिन्दाबाद आदनी नरंद्र मोधी जिन्दाबाद योगी मोधी जिन्दाबाद भारत मता की बहुत बहुत धन्यवाद हमारे बीच में हमारे शश्री प्रधान मंतरी हमारे बीच में उपस्थित हो चुके हैं सबसे पहले मैं उनसे अन्रोद करूँगा कि आज संत्र अविदास जी की जैन्ती है वो अपनी पुष्पांजली संत्र अविदास जी के चरणों में करें मैं उनको आमंतित करता हूँ आधनी मोधी जी अब हमारे बीच में हमारे चेतरी अध्यक्ष् श्री शेश नारायन मिश्रा जी और हमारे जीले के अध्यक्ष् श्री हचिन महरोतरा जी दोनों लोग सहीउक्त रूप से अपने मुख्य अतित को पटका पहना कर और इसमच्च निदे करके उनका सम्मान करेंगे आधनी चेतरीयत देख्ष और हमारे सम्मानी जिलात देख्ष हमारे जनपत की वन डिस्ट्रिक वन प्रोड़क्ट जो दरी का बहुत बड़ा बेऊसाय है बिदेशी मुद्रा हमारे जनपत को हमारे देश को आती है वो अभी हमारे जिलात देख्ष ने मानी प्रदान मंति जी को बेट किया है अब मैं ज्यादा वक्त न लेते हुए सीधे वित्त राज्य मंत्री भारत सरकार स्री पंकत चोधरी जी को आमंतित करता हूँ कि वो अपना स्वागत भाशन करे आधनी श्री पंकत जी कारकरम के मुखतिती विस्ट के सरवादिक लोगपिरिये नेता परमादर्ये नरेंद मोदी जी मंज पेविराजमान छेत्री अद्दच सेश नाराइन मिश्रा जी जीतिन प्रसाद बंत्री जी सांसत रेखा वर्मा जी राजेश वर्मा जी असोक रावज जी जनारदन मिश्र जी सभी विधायक गण उपस्तित हमारे सभी बड़े बुजुर्ग नौजवान साथियों मातायम बैनों तो तब प्यारे बच्चो वित्रो आज जिनको हम सुनने आए हैं आज उनके ने तित्त में निश्चित तोर से भारत का गवराव बढ़ाने का काम हो रहा है वित्रो एक तरफ जरु नाराथा सबका सास सबका विकास आपने देख ला होगा कि जतने भी कल्याड कारी योजनाय चल लहीं है वो कहीं न कहीं किसी भेद भाव का चल ला है जहां पैंड भी काल में पूरे दुनिया को कठलाईयों का सामना जहनना पड़ा वह भारत को भी उन कठलाईयों का सामना जहनना पड़ा मित्रों लेकिन आज दूनिया का सर्वाधिक गट्टी से अर्थ beschäft etap चलने वाला भारत देश landfill में एक लौता देस मित्रों एक तरब जहां अर्थ व्हक्ता सवालने और सजाने का भी काम किया वहीं प्रधान मंतिर की जो गरीबों के परती चिंता होती है आज कहीं कहीं पैंडिमिक काल में भी जब पूरा देश बंद था उसमें प्रधान मंतिर जी की भी चिंता उन गरीबों की लगी थी और उनके घर में कैसे चुला जलेगा और लगा तार दो साल से मुफ्त में रासन दे करके जो दुरिया की सबसे बड़ी ओजना है अन्ने की ओजना है आज गरीबों को मदद करने का काम हमारी सरकार ने मानि पढ़ान मंतिर जी के नितुत में किया है उन मजदूरों का भी चिंता किया जो देश में फसरते उनको घर तक पहँचाय ने की भी चिंता हमारी सरकार ने किया वितुर ने उन उन्माता हुप भ वैनों का भी चिंता किया जो घर चलाती उनके खाते में भी पैसा डलवाने का काम किया रगादे वो मजटूर जीन का काम कार्प्ध पड़ गया था उनके खाते में मैं हजार उपया डलवाने का काम किया मित्रो ऐसे पढ़ान मंतिजी का नैमी सामन के धर्ती पर सीताबुर के धर्ती पर मंच के महादम से और आप सब के महादम से यहाँ पर हार्दी का विनंदन बंद करता हूँ एक मत जोड़दार नारा दीजिए भारात माता की भारात माता की अब आपके बीच इंतजार की घड़ियां खतम है आपके बीच में और मानी मुकतित के बीच में मैं बेधान अबुत्पन नहीं करूँगा उनके स्वागत में जोरदार जारा लगाए भारत मता की भारत मता की जय श्री राम जय जय श्री राम अब हम अपने देश के शश्वी प्रधान मंत्री बीच्व के सबसे लोक प्रियनेता जिनके मार्ग दर्शन में हम लोग आप लोगों की सेवा करने का काम कर रहे हैं ऐसे शश्री प्रधानमंती जी को मैं आमंत्रित करता हूँ कि वो मंच पर आए और अपने उद्गार व्यक्त करें हम लोगों को आशिरबात देने का काम करें शश्री प्रधानमंती आधनिशीर नरेंद्र मोधी जी भारत माता की भारत माता की नमश्कार मैं देख रहा हूँ मेरी नजर जहां पहुंच रही है उससे भी उस पार मैं इतना बड़ा जनसागर देख रहा हूँ आप इतनी बड़ी तादाद में हमें आशिरबात देने के लिए आए मैं आपका बहुत बहुत आभारी हूँ और यहां तो मैं देख रहा हूँ काटन के भी उच्पीस्चे लोगों को तकलीब होड़े लेकिन खड़े हैं रुशियों मुनियों की तपोस्थली सितापूर और आसपास से आए सभी भाईयों बहनों को मेरा सर जुका करके प्रणाम आपका यह उच्पा बता रहा है कि यूपी में अगले पांच चरणों में भी बीजेपी का ही पर्चम लहराएगा अब आप सभी को मिल करके भाजपा को रिकॉर्ड सिटों से जिताना है 2017 में जो रिकॉर्ड यूपी के लोगों ने बनाया अब आपको अपना ही रिकॉर्ड तोड़ना है तोड़ोगे ना पक्का आप याद रखिए यूपी में भाजपां सरकार होने का मतलब है दंगा राज माप्या राज गुंडा राज इन पर बराबर कंट्रोल है के नहीं है है के नहीं है यूपी में भाजपां सरकार का मतलब है पूजा के दिन हो परवों के दिन हो पूजा परवों को मनाने की खूली स्वतंत्रता यूपी में भाजपां सरकार का मतलब है बहनों बेटियों की मन चलों से सुरक्षा यूपी में भाजपां सरकार का मतलब है गरीब के कल्याण के लिए निरंतर काम यूपी में भाजपां सरकार का मतलब है केंद्र की योजनाओं पर डबल स्पीर से काम साथियों आज संत रविदाज जी की जन्म जैंती भी है रविदाज जी के अनेकों मंदिरों में अनेक भक्त जुटे हुए है आज सुबह मुझे भी दिल्ली में संत सिरोमणी स्री गुरु रविदाज जी विश्वधाम विश्राम धाम विश्राम धाम मंदीर में जाने का सवभागे मिला मान्यता है कि जब एक बार गुरु रविदाज जी राजस्तान जा रहे थे तो दिल्ली में उसी स्थान पर उन्होंने विश्राम किया था मेरे लिए दोहरी खुशी ये भी है कि मैं उस कासी का साउसद हूँ जहां संत्रविदाज जी का जन्म हुआ था ये भी मेरा सोभाग्य है कि बनारस में उनके मंदीर परिसत के संदर्य करण का कार्य एक पवित्र कार्य करने के लिए इश्वर ने मुझे निमित बनाया मुझे एक माध्यम के रुपे इतने सानों से जो काम नहीं हुआ था वो काम मुझे उस्थान पर करने का रविदाज जी के मंदीर के पूरे परिशर को सजाने का मौका मिला दसकों से रविदाज जी के भक्त हर सरकार से इसकी मांग करते थे हर व्यक्ति से इसकी मांग करते थे लेकिन चुनावाता था लंगर चखना फोटू निकलना और भाग जाना यही होता था बाजपा सरकार बहां संत रविदाज जन्वस्तली विकास परियोजना पर भी तेजी से काम कर रही है रविदाज जी के स्रधानों के लिए अनेक सुभिधाएं वहां विक्सित की गई है आज वहां उनके भग्व्य मंदिर में दर्शन के लिए देश के कोने कोने से लोग पहुंच रहे हैं मुझे विश्वाथ है कि संत रविदाज जी की जन्वस्तली पर भाजपा सरकार जो सुभिधाएं बना रही है उससे स्रधालूं को बहतर अनुभव मिलेगा हाना कि मुझे ये देखकर भी तकलीब होती है कि हाँ पहले जिनों ने पाँच साल तक सरकार चलाई 2017 से पहले उन्हें संत रविदाज जी के नाम से भी कितनी चीड रही है ये मुझ से ज़्यादा उत्तर प्रदेश के लोग जानते है साथियों संत रविदाज जी की प्रेणा से हमारी सरकार सबका साथ सबका विकास सबका विशवास और सबका प्रयास के मंत्र पर चल रही है हमारी योजनाओं के केंद्र में गरीब है दलीत, शोसीत, पिछडे बंचीतों का कल्याण है आप सब जानते हैं बाईयों बेन, पूरी दुनिया पिछले दो साल से सो साल में नहीं आई ऐसी भैंकर महामारी में उसकी चपेट में है पूरी दुनिया इस महामारी के इस कान में भाजपा सरकार ने गरीब का जीवन बचाने को सरवोच्य प्रात्विक्ता दी है संत रविदाजी भी कह गए थे और आप मैं जो रविदाजी जो कहके गए तो बताऊंगा तो आपको भी विश्वास होगा कि हमारा काम करने का तरीका हमारा काम करने की प्राथविक्ता पुझ्य संत्रविदाज जी जो सदियों पहले मारदर्शन किया था उसी नक्से कदम पर चलना किया है संत्रविदाज जी ने क्या कहा था संत्रविदाज जी ने कहा था ऐसा चाहूं राज में यानि मैं ऐसा राज चाहता हूँ ऐसा चाहूं राज मैं मिले सबन को अण छोट बड़ो सब सम सबसे छोट बड़ो सम सम बसे रविदास रहे प्रसंद यानि मैं एक ऐसा राज चाहता हूँ रविदाज जी नहीं कहा है मैं एक ऐसा राज चाहता हूँ जिसमें सभी को अन्न मिले हर कोई एक समान समरस होकर रहे इसी सोच के साथ यूपी के करोड़ों लोगों को करीब करीब दो साल से मुप्त राशन दिया जा रहा है इसमें सभा नव करोर से अधिक साथी पिछडे वर्ख से हैं अनुसी चीत वर्ख के हमारे तीन करोर भाई और महनों को भी भाजपा सरकार मुप्त राशन दे रही है करीब तीन करोर साथी सामान ने वर्ख के गरीब परिवारों के भी है अलप संक्यक समाज के भी लाखों साथीों को इसका लाब मिल रहा है जब गरीब की तकलीफ का एसास हो तो ऐसे ही काम होता है ऐसे ही काम किया जाता है गरीब का राशन जो पहले माफिया लूट लेता था उसका एक एक दाना आज गरीब के घर पहुंच रहा है इस पूरे कोरोना कान में मैं एक बात पर हमेशा ध्यान के दृत कर रहा कि किसी गरीब के घर में ऐसा दिन नहीं आना चाहिए ताकि घर का चूला न जला हो गरीब के घर में किसी को रात को भूखा सोना न पड़े इसके लिए हम जाकते रहे हैं और सरकार इस पर दो लाग साथ हजार करोड रुपे से जादा खर्च कर रही है गरीब बले ही किसी भी वर्ग का हो दलीद हो पीछडा हो वो जानता है कि किसने संकट के समय में साथ दिया और कौन संकट के समय लापता हो गया था ये गरीब बराबर अपने दिमाग में भरके रखता है साथियों कोरोना के इस समय में गरीबों को मुक्त वैक्सिन का भी हमारी सरकार ने पूरा ध्यान रखा है पहले की सरकारों के समय कभी ऐसे अभियान चलाकर इतना बड़ा अभियान चलाकर समय सिमा में गरीबों को मुक्त वैक्सिन नहीं दी गई है आजादी के इतने सानों के बाद ये पहली बार हुआ है पहले तो हालत ये थी कि पहले की सरकारों का वैक्सिनेशन कारकम हमारे गाउं तक आदिवासी इलाकों तक ठीक से पहुँच भी नहीं पाता था बरसों बरस कारकम चलते थे गरीबों को वैक्सिन की एक डोज नहीं लग पाती थी आज ये भाजपास सरकार है जो देश के कौने कौने में गरीब से गरीब को मुक्त वैक्सिन लगवा रही है भाईयों बेहनों मैं आप से पूछना चाहता हूँ ज़रा जवाब देंगे मैं सवाल पूछू जवाब देंगे ज़रा जोरों से बता है तो पता चले जवाब देंगे इधर वाले देंगे यहाँ वाले देंगे आप मुझे बताईए आपने वैक्सिन लगवाई है हाथ उपर करके बताईए लगवाई है आपको वैक्सिन के लिए एक पैसा भी खर्च करना पड़ा है आपके घर घर सरकार ने चिंता किये अगर नहीं किये इतनी बड़ी महामारी में आपके आपके परिवार के आपके गाउं को लोकों की जिन्द की बचाने के लिए हमने जी जान लगा दी के नहीं लगा दी भाईयो बहनों विदेशों में कोरोना का यही टिकार बहुत जादा कीमत पर लग रहा है लेकिन भारत में भाजपा की सरकार हमारे लिए तीजोरी नहीं मेरे देशवासियों की जिन्दगी बहुत उत्तम है किमती है तीजोरी खाली कर देंगे लेकिन तीका घर घर पहुँचा के रहेंगे यह काम हमने किया है यह इसलिए क्योंकि हमें गरीब की दलीत की हर पीडि सोसिद वंचिद की चिंता है उसकी परवा है इस पर भी हमारी सरकार हजारो करोन रुपिय खर्च कर रही है भाईयों बैरों हजारो करोन रुपिय इस करोना काल में गरीबों को आईश्मान भारत योजना का भी बहुत लाब मिला है जो गरीब पहले अच्छे अस्पताल में इलाज की सोज भी नहीं सकता था और मैंने तो देखा है क्योंकि मैं भी आपी की तरह एक बहुत ही सामान ने परिवार चाया मैंने गरीबी के भासन नहीं सुने मैं गरीबी जी करके आया हूँ गरीब की जिन्दगी क्या होती है ये मैं उससे गुजर करके आपके बीच में पहुँचा हूँ भाई ये बैरो गरीब के घर में मा अगर बिमार होती है सालों साल तक दर्द सहती है किसी को बताती तक नहीं है घर में और दर्द हद से बार हो जाए डॉक्टर के पास ले जाए बच्चे और डॉक्टर अपरेशन के लिए कहें तो मा कहती है नहीं मुझे अपरेशन नहीं करवाना है इसलिए नहीं कि वो अपरेशन से डरती थी वो इसलिए अपरेशन नहीं करवाती थी कि वो सोचती थी कहीं बच्चे करज ले करके मेरा आपरेशन करवाएंगे और मेरे बात उनके सर पर इतना करज बना रहेगा कि वो जिन्दगी नहीं जी पाएंगे और इसलिए माँ खुद भी मार रहना पसंद करती थी लेकिन बच्चों के सरी माते पर करज नहीं आने देती थी ये सही है कर नहीं है भाईयों? ऐसा ही होता है कर नहीं होता है? इस दुख को कौन दूर करेगा भाईयों? ये गरीब की चिंता कौन करेगा? अगर गरीब मार बिमार है तो उस मा का इलाज कौन करवाएगा? और इसलिए हमने प्रदान मंत्री आयुश्मान योधना लाकर के हर गरीब परिवार के व्यक्ति को पांच लाक रुपिये तक अगर खर्चाता है तो उसका सारा जिम्मा हमने उठा लिया ताकि मेरा कोई गरीब परिवार दवाई के अभाऊ में, डॉक्टर के अभाऊ के, अस्पिताल के अभाऊ में दम तोड़ न दे भाईयो आखिर सरकार होती किसके लिए है सरकार गरीबों के लिए होती है अरे अमीर तो बिमार हो जाएगा तो दस डॉक्टर उसके घर आ करके कताब लगा के खड़े हो जाएंगे हवाई जहाज में उसको उठा करके ले जाएंगे जहाँ अच्छी हस्पताल होगी लेकिन गरीब कहा जाएगा अर इसलिए भाई यो बैनो डबल इंजिन की सरकार डबल सक्ति से यूपी को उत्तम प्रदेश बनाने के लिए गरीब को शसक्त करने के लिए काम कर रही है हमारे गरीब पिछडे दलीत भाई बेहनों का बहुत बड़ा सपना था कि उनके पास भी पक्का घर हो भाजपा सरकार ने अपने पांच साल में सिर्फ उत्तर प्रदेश में मेरे साल भाईयों मैंनों अकड़ा याद रखना जड़ा पांच साल में उत्तर प्रदेश में चोतिस लाक पक्के घर बनाकर हमने गरीबों को दिये हैं और आज गरीब पक्के घर में रहने लगा है भाईयों और जिनको अभी घर मिला नहीं है उनको भी मैं विश्वाद दिलाता हूँ ये काम अभी भी तेजी से चल रहा है आने वाले दिनों में आपका नंबर भी लगने वाला है ये मोदी है करके रहेगा देके रहेगा और मेरे लिए खुशी की बात है अब मेरे मंत्री परिशद में पंकच चोदरी जैसा वित्त मंत्री है फाइनांस मिनिस्ट्र हैं मोएस इस बार के बजेट की पूरी हिंदुस्तान में तारिफ हो रही है ये बजेट किस ने दिया है ये पंकच चोदरी जी ने दिया है जी और उन्होंने भी आपके दुखदर को जानते हैं इस पजेट में भी गरीबों को लाखो घर देने के लिए कोटी कोटी रुपियों का प्रावधान कर दिया है मैं पंकर जी को अभिनन देता हूँ भाई यो बेनों गरीम माताओ बेनों बेटियों को खुले में सौच के अपमान से पीडा से मुक्ति चाहिये थी कैसे दिन थे आज़ादी के साथ साथ दसक के बाद मेरी गरीम मां अंधेरे का इंतजार करती थी सोच जाना है तो सुबे सूरज उगने से पहले भागती थी कितनी ही ठंड हो जाना पढ़ता था कहीं जंगल में और शाम को सूरज धलने से बाद जा पाती थी पीडा सेहन करती थी सौचालई की सुविधा नहीं मिलती थी ये मेरी मा का दर्द मेरें गरीब परिवानों का दर्द गरीबी से आया हुआ उसका बेटा ही जान सकता है भाद जपा सरकार ने यूपी में दो करोड से जादा इज्जत गरों का सौचालईों का निर्मान करके उनके जीवन की बहुत बड़ी परिशानी दूर की और मैं उत्तर प्रदेश की बेहनों का एक विशेस कानन से आभार व्यक्तर करता हूँ क्योंकि सौचालई को इज्जत गर जो नाम मिला है न वो मेरी उत्तर प्रदेश की बेटियों ने दिया है मैं पहली बार जब उत्तर प्रदेश में दौरा कर रहा था सौचालई बनाने के बाद में गाउं भी चला गया तो मैं सौचालई बनाने का वहां काम करने में उनके साथ जुडा था तो बेटियों ने इसे इज्जत कर शब्द दिया था और मैं समझ गया था कि मेरी बेहन बेटियों के लिए ये सौचालई कितना बड़ा महत्वपूरा है ये दिल्ली में आज तक सासन करने वालों को गरीब की जिन्दगी में सौचाले क्या होता है कि इनकी समझ के बाहर है भाईयों बेहनों मुझे इसकी समझ है भाईयों बेहनों रसोई घर के दुवे को उसी में जिन्दगी जीना हमारी माता और बेहनों ने उसे ही अपना भाग्य समझ लिया था दिन भर चूले के आज से निकलते हुए धुएं उसमें खाना पकाना धुए के करना बच्चों के आँखे जल रही है रो रहे है मा के शरीर में हर दिन चार सो सिगरेट जितना धुआ उसके शरीर में जा रहा है कितना दर्द जेलती होंगी हमने ऐसी करोडो बेहनों को इस दर्द से मुक्ति के लिए उजवला योजना के तहट गैस का कनेक्शन दिया भाईयो बेहनों हमारे देश में आज से साथ साल पहले गैस का कनेक्शन ये स्टेटस सिंबॉल हुआ करता था एंपी एमेले मंत्री उनकी सिफारिश से गैस कनेक्शन मिलता था सिरफ प्रधान मंत्री बदल गया सोच बदल गयी और सामने से जाकर के गैस का कनेक्शन देना शुरू कर दिया भाईयो जिन करोरो बेहनों बेटियों का अधिकतर समय पीने के पानी के इंतजाम में बिच जाता है मैं तो एक ऐसे राज्जे से आता हूँ जहां दस साल में साथ साल सूखा रहता था पानी की किल्लत रहती थी मैं उस दर्द को जानता हूँ और इसलिए मैं देखता था मेरी माता ये बैने बच्चिया स्कूल नहीं जाती थी क्यों तीन-तीन किलोमेटर दूर पानी लेने जाना पड़ता था भाईयो भेनो आज हमने नल से जल ये बड़ा अभियान चलाया है और पानी की सुविदा घर में पहुँचे सरकार इसकी चिंता कर रही है हर गर जल अभियान इस पर यूपी में तेजी से काम किया जा रहा है भाईयो भेनो आप ये भी जान लीजिए आपको कई नेता मिल जाएंगे बहुत बड़ी बाते कहेंगे हम आपको यतने पैसे देदेंगे दूसरा आएगा हम वो हजार दे रहा है तो मैं ग्यारा सो दे दूँगा तीसरा आएगा ये मुफद देता है तो मैं ये दो चीज मुफद देंगा ऐसे ही राजनीती में आजकर खेल चल रहा है लेकिन मैं आपसे पूछना चाहता हूँ जरा मुझे जवाब देना दोस्तों आपके पास घर है शांदार मंगलो है गाड़ी है उद्योग है वेपार है खेत है खलिहान है सुख ही सुख है दुख का नाम और निशान नहीं है लेकिन आपका जवान बेटा ये आपकी जवान बेटी घर से बाहर गई है और शांदार को उसका डेड़ बोड़ी उसका मुर्त देख घर आ जाएं तो ये घर किस काम का ये बंगलो किस काम का ये पैसे मिल कर किस काम की आपको चाहिए सुरक्षा सुरक्षा चाहिए कि नहीं चाहिए सुरक्षी जीवन होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए आपको सुरक्षा मिलनी चाहिए कि नहीं मिलनी चाहिए जब कानून का राज नहीं होता तो सबसे ज़्यादा पीसना मेरे गरीब को ही पढ़ता है असर अच्छा की जिन्दगी जीनी पढ़ती है माफियाओं के राज में गरीब की सुनवाई नहीं होती उत्तर प्रदेश में पहले जो गोर्परिवार वादियों की सरकार रही उन्होंने यूपी का यही हाल बना रखा था हमारे दुकांदार व्यापारी कारोबारी कभी नहीं भूल सकते की कैसे पहले की सरकार के समय गुंडा गर्दी चनम पर थी हर एक दुकांदार स्थानिय गुंडों की घुडकी और धम की सुनने के लिए मजबूर रहता था कारोबार के सिलसिले में शहर के दुकांदारों को आ गावाना गाव के दुकांदारों का शहर जाना लगाई रहता था लेकिन पहले आए दिन व्यापारियों से दुकांदारों से पैसा लूट लिए जाने की खबरे खबारों में च्छाही रहती थी भाईयों बैनों यहां तो हालत यह थी कि अगर कोई त्योहार बिना तनाव बिना कर्भू के निकल जाता था तो लोग रहत की सांस लेते थे अब योगी जी की सरकार यूपी के लोगों को इन दंगाईयों से अपरादियों से मुक्ति दिलाने का काम कर रही है और इसलिए इसलिए आज पूरा यूपी कह रहा है आज पूरा यूपी कह रहा है जो कानून का राज लाए है हम उनको लाएंगे जो कानून का राज लाएं है हम उनको लाएंगे चाथियों उत्तर प्रधेश में तो पारम-पारिक लगू और कुटर उद्यों की एक समर्द विरासत है सितापूर की सूती और उनी दरी तो देश भर में मशूर है और आज मुझे भी तौफा मिल गया मैं आप का भारी हूँ वैसे मैं बताऊं जी मैं जब छोटा था तो मैंने जो बड़े बड़े शेहरों के तो नाम सुने थे लेकिन सितापूर का नाम बहुत सुना था हमने मेरे गाउं में साहिद वर्तमान पीड़ी को मालूम नहीं होगा जब मैं छोटा था तो मैं मेरे गाउं में सितापूर नाम सुनता था तब ये भी मालूम नहीं था कि सितापूर की कहा पढ़ता है हम तो सोच रहे थे कि गुजरात के किसी कौने में होगा क्योंकि जो थोड़े अच्छे घर के लोग होते थे और उनको कोई आँख की तकलिफ होती थी तो वो सिता पुराते थे मेरे गुजरात से आँख की बिमारी से दवाई के लिए लोग सिता पुराते थे आज हालत ये है मैं इसका वणन नहीं करता हूँ योगी जी ने इसको ठीक करने के लिए पांच साल बड़ी महनत किये है भाई यो अम मेरा सितापुर के मुनकर साथियों का ये जो दरी वाला काम है उनका जो परिश्रम है ये दुनिया भर में जाएं इसके लिए हम एक जन पर एक उत्पाद योजना लेकर के आये है मुझे बताईए भाईया अगर मैं वोकल फॉर लोकल वोकल फॉर लोकल वोकल फॉर लोकल ये बार बार चीक चीक करके बोलता रहता हूँ दिवाली आये तब भी बोलता हूँ हो ली आए तब भी बोलता हूँ शिवरात्री आए तब भी बोलता हूँ साधी की सिजन आए तब भी बोलता हूँ क्यों बोलता हूँ भै मेरा तो कोई कारखाना है नहीं कोई मेरा माल बेचने लिए नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मुझे मालूम है हिंदुस्तान के हर जिले में ऐसे उत्पाद है उनके लिए मैं बोलता रहूंगा दुनिया में बेचता रहूंगा ताकि सितापुर की दरी दुनिया के बाजार में बिकना शुदू हो जाए भाईया आप मुझे बताईये भाईया अगर कोई भी राजनितिक दल का नेता अगर ये बोलेगा कोई भी राजनितिक दल का नेता कि भाई वोकल फर लोकल स्थानी ये चीज़े खरी दिये मुझे बताईये उस पार्टी का कोई नुक्सान होगा क्या कोई नुक्सान होगा क्या अगर वो ऐसा बोलते हैं और आपकी 10-12-50 दरी ज़्यादा बिगती है तो आपका भला होगा कि नहीं होगा लेकिन उनको तो इसमें भी दर्ग है अगर वोकल फर लोकल बोल दिया और सितापूर की दरी ज़्यादा बिग गई और सितापूर के लोग सुखी हो गए तो क्रेडिट तो योगी जी को मिलेगा क्रेडिट तो मोदी जी को मिलेगा इसलिए बोलना ही नहीं भाईयो बहनो मैं आपके लिए बोलता हूँ आपके परिशम के लिए बोलता हूँ आपके हुनर के लिए बोल रहा हूँ भाईयो ये गोर परिवाद राजियों की सोचे ने तो इतने वर्षों तक अपने कारीगरों के हुनर के बजाए विदेश से आयात पर ही बल दे दिया अब तो हमने जासी से लेकर क्या लिगाट तक डिफेंस कॉरिडोर का जो काम शुरू किया है न हमने तो बजेट में हमारे पंकजी ने बहुत बढ़िया काम कर दिया है उन्हें बजेट में कह दिया है कि रक्षा छेतन में भी इतने रुप्यों का माल तो हिंदुस्तान में सही लेना होगा बार से नहीं ला सकते हो इसके काना हमारे देश में जो लोग तयार करते हैं चीजें वो बिकेगी भाईयो बेहनो आज हम लोकल के लिए वोकल होने की बात कर रहे हैं इसके पीछे यही हमारा प्रयास है हमारी कोशिज है कि देश पे अधिक से अधिक उत्पादर हो अधिक से अधिक रोजगार के नए अवसर बड़े आपको याद होगा साथ आट साल पहले मोबाइल फोन कितना महंगा होता था उस समय जादा तर मोबाइल फोन विदे से ही आते थे बाजपाद सरकार की कोशिशों की वज़े से आज भारत मोबाइल फोन बनाने वाला दूनिया का सबसे बड़ा दूसरा सबसे बड़ा देश आज भारत बन गया है भाईयो आज भारत में मोबाइल फॉन बहुत सस्ता हुआ है इंटरनेट सस्ता हुआ है गरीब से गरीब की पहुँच में है और ये मोबाइल फॉन मेरे देश के नवजवान बेटे बेटियां बना रही है और मेरे देश में माल तयार हो रहा है और विक रहा है लोगों को रोजगार मिल रहा है आपको सस्ता मोबाइल मिल रहा है साथियों नियत साफ हो प्रयास इमानदार हो दिल में सेवा का भाव हो तो रास्ते तो निकलते ही है आप ये भी याद करिए आपके घर में जो LED बल बाता है वो 6-7 पहले 300-400 रुपिये का एक लट्टू आता था हमने देश में ही इनका बहुत बड़ी मात्रा में उत्पादन करने पर जोर दिया आज ये बल्ब ये लट्टू 57 रुपिये में मिल रहा है सिर्फ बल्ब सस्ता नहीं हुआ बल्कि बिजली का बिल भी कम हुआ जो कोरी बाते करने वालों की पोल खोलने के लिए बहुत जरूरी है 2007 से लेकर 2017 तक के 10 सालों में इन्होंने 2 लाग से भी कम सरकारी नोकरिया यूपि के युवाओं को दी थी कितनी नोकरिया भीया? 2 लाग से कम कितनी 2 लाग से कम कितनी 2 लाग से कम और कितने समय में? 10 साल में जबकि योगी जी की सरकार ने अपने 5 साल में 4.5 लाग सरकारी नोकरिया दिये और आप ये भी याद करिये कि गोड परिवार वादियों की सरकार में नोकरिया किस तरह मिलती थी? लोगों को क्या-क्या पापड बिलना पड़ता था? ये मेरे उत्तर प्रदेश के नवजवान जानते बाई और बैनो 2017 से पहले खडन माफिया और भू माफिया का ही राज चलता था माफिया वादियों को तब बार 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 से जुचते सितापुर के गावों की चिंता क्या कभी हो सकती है क्या जो लूटने में लगे है योगी जी की सरकार ने इस चुनवती के समाधान के लिए इमानदार प्रयास किये नेमिशा रण्य को लेकर भी गोर परिवारवादियों का रवया क्या था वो आप मुझ से ज़्यादा जानते है हमारी सरकार ने नेमिशा रण्य के विकास के लिए भी ठोस कदम उठाए है साथियों जिनोंने यूरिया तक लिए किसानों पर लाठिया चलाई वो गाउं किसान का हित नहीं सोच सकते सीतापुर के किसान कभी नहीं भूल सकते कि कैसे गन्ना बेचने आए किसानों पर मिल के फाटक के सामने लाठिया बरसाई गई थी ये सीतापुर की बात आपको याद होगे भाईयो इनका track record गन्ना फैक्टनियों को बंद करने का भी रहा है योगी सरकार नई गन्ना फैक्टनियां भी लगा रही है और पुरानी फैक्टनियों की ख्यमता भी बढ़ा रही है आज गन्ना किसान को परची गर बैठे अपने मोबाइल पर ही मिल रही है हम इथेनौल के उत्मादन पर भी जोर दे रहे हैं ताकि गन्ना किसानों को आएका एक और विकल्प मिले पसु पालन से गाउ के किसान की आमद निवरे इसके लिए भी हम इमानदार प्यास कर रहे हैं हम बे सहारा पसु के लिए पसु शालाय बनवा रहे हैं ताकि किसानों की दिक्कत कम हो कोशिज ये भी है कि पसु के गोबर से भी अतिरेक्ट आएक किसान को मिलना शुरू हो जाए साथियों यूपी का विकास वो लोग नहीं कर सकते जो दंगाईयों को गुन्डों को माफियाओं को बढ़ावा देते हैं उत्तर प्रदेश के जागरुक लोग इस बात को भली भाती जानते हैं इसलिए उत्तर प्रदेश के लोग जी जान से कह रहे हैं आएगी तो भाजपा ही आएगी तो भाजपा ही आएंगे तो योगी ही लेकिन आपको एक बात का ध्यान रखना है ये दंगावादी आप लोगों को बाटने की हर संभव कोशिश कर रहे हैं लेकिन आपको एक जूट रहना है एक जूट हो करके मतदान करना है और आप याद रखिए पहले मतदान कमल निशान फिर दूसरा कोई काम मेरे साथ जोड से बोलिये भारत माता की भारत माता की मेरी उमीदवारों से प्रार्थना है जरा आगे आजाए और पंकच जी भी उनके साथ आगे आजाए जरा हमारे MP साथ से जोड़ा आगे आजाए मेरे साथ बोलिया हाथ उपर करके भारत माता की भारत माता की भारत माता की यूपी और देश दुनिया की तमाम ताजातरीन खबरों के लिए आज ही गूगल प्ले स्टोर से इंस्टाल करें हमारा तेजी सोभरता न्यूजाब डेली इंसाइडर